स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल RS Final Destination में जैसा कि आपको ग्यात है कि हमारी तीसरी क्लास चल रही है और दो क्लास सारी की सारी वीडियो अपलोड की जा चुकी है और तीसरी क्लास की भी कुछ वीडियो अपलोड की जा चुकी है तो तीसरी क्लास को आगे बढ़ाते हैं और इसका जो टोपिक हमने लिया है मैं रिजिनिंग मेसेज क्लोग जो एक्जाम के नदेरे से काफी मोश इंपोर्डन बन जाता है और इसके कुशन एक या दो कुशन हर एक्जाम के पूछे जाते हैं इससे दो तीन टैपे कुशन बनते हैं और किस टैपे कुशन बनते हूं मैं भी आपको बताऊं söz सबसे पहले जाते हैं इसकी छोड़ी छोडी बात है कि किस तरीके से पता करेंगे सबसे पहले हम लोगों को पता होना चाहिए कि जो इक मिनट की सुखी है एक मिनट में जो एंगल बनाती है वो बनाती है 6 डिगरी का, कितने का एंगल बनाती है 6 डिगरी का और घंटे की सुई जो एक मिनट में जो एंगल बनाती है वो बनाती है half डिगरी का यह तो 1 minute of swing की द्वाला बनाए हुअए एंगल उसके आप्ट, 3 चीज हैं संपाथि, लंबबद और विप्रिथ संपाथी इस्तिती कब होती है, लंबबद इस्तिती कब होती है और विप्रिथ इस्तिती कब होती है तो इसी को समझाने के लिए मैंने तीन इसके फिगर बनाए है, जब एक सुई के ओपर दूसरी सुई हो, मतब दौनों के बीच में गंटे और मिनट की सुई का जो एंगल हो, वो जीरो हो, तो वो क्या होता है, संपाती स्थिति होती है, और यदि उन दौनों के बीच का जो ए एंगल बने, वो 180 का बने, तो वो इस्थिति क्या खेलाती है, विपरीट इस्थिति क्या खेलाती है, हमने जाना, संपाती में दौनों सुई या एक दूसरे के उपर होती है, लगोबत में दौनों के बीच का एंगल 90 डिगरी का होता है, उसके बाद हमने जाना, कि विपरी तो पर होते हैं तो ऐसा ट्वंटी 하र्ट में कितनी बार होता है गला कम बार होते है आपका करते हैं तो तुसरी के लंबबत लोह होती है मतलई एक टूसरे का पोजिट का होती है सुयां तो यह होती है 24 अवर्स में ये भी कितनी बार होती है 22 टाइम determat होती है उसके बाद जाना SBS 24 ताइम्स सुयां उसके बाद सब्सक्राइडना gelmiş जो होती है ताय Hazara और जो ऐसे कुछन हमेसा किसी ना किसी एक्जाम में पूछे चाहते हैं, उन्हें कुछना को हमने दिया है, तो सबसे पहले देखते हैं हम, पहला कुछन, इस पर लिखा हुआ है, कि किसी घरी में, जब घरी में 3 बज कर 40 बजे हूँ, तो घंटे चता मिनट की सुही की बीच देखे, सबसे ज़्यादा कुछन अगर पूछा जाता है, तो मिनट और घंटे की सुही की बीच का एंगल पूछा जाता है, जो कि एक फॉर्मुला बेज्ट है, जिसको एजली हम याद भी रख सकते हो, उसको सॉल्मी कर सकते हैं, तो फॉर्मुला क्या है, वो देखते हैं इसका फॉर्मुला बनता है, 11 upon 2, 11 upon 2, multiply minute, minus 30, multiply hours, घंटा, तो ये इसका फॉर्मुला है, जो मैंने आपको लिख दिया है, कौन निकालने के लिए, कौन सा फॉर्मुला जो होता है, 11 upon 2, minute, 30, multiply, घंटा, तो इसकी वैल्यू कर सकते हैं, सबसे पहले किया, 11 upon 2, multiply, कितना है, मिनट, 40 मिनट अब में रखा, minus किया, 30, multiply, घंटी कितने, 3, 3 को किया, इसको solve किया, तो कितना है ये, 220, minus के 90, बराबर 130 बिगरी, तो इस टाइम जो दोनों के बीच में, घंटा और मिनट की सुई की बीच एंगल बनेगा, 130 बनेगा, इसम पूर्मोलें पूट करेंगे, और easily उसको हम solve कर देंगे, ये तो बात हुई, एंगल निकालने की, आब बात करते हैं, कि कब संपाती होंगे, आपको टाइम जी आओगा, कब वो लंबत होंगे, और कब विप्रेथ होंगे, देखिए, दूसरा कुशन देखिएगा, पढ़िएगा, किसी धरी में, 8 बजे से 9 बजे के बीच, कितने बजे धंटे और मिनट की सुई संपाती, मैंने एक ही कुशन को लिया है, और उसमें तीरो इस्तिफियों का वो solve किया है, कब वो एक दूसरे की संपाती होंगी, हैं, और एक बार 4 और 5 बीच में देखा है, तो सबसे पहले देखिए, 8 और 9 के बीच में संपाती, कि संपाती कैसे निगालते हैं, तो संपाती निडालने के लिए आपको उछ नहीं करना है, संपाती के लिए क्या करना है, 60 upon 11 multiply जो time आपको दिया हुआ है जैसे इसमे time क्या दिया हुआ है आपका 8 बजे से 9 बजे तो यह जो time दिया हुआ इसमें क्या करें कि multiply कर देंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 480 upon 11 तो इसमें जो time होगा वो होगा 8 बजकर 480 बटे 11 मिनट पर यह सूईया एक बूसरे के क्या भी संपाती होँगी तो संपाती का formula भी मैंने यहाँ पर लिखा है 60 upon 11 multiply जो आपका first time है उसकी multiply कर देंगे और बता देंगे कि 8 बजकर जो भी time कर 8 बजकर इतने मिनट पर यह धूद कीं गड़ियं की समाष्रूंक अब बात करते समझ वा एंदे आरे और लिफ्रीठ कि लिखें कि पूम चाहुत मुंगे धिशाय सब्रक semaine की में खेला कि को शुट मुझ्टिकी पाथ पर डिया भाँ और 159 कि है इसे फॉर्मुले मैंने लिखा है जब इप्रीत हो पिर्थम टाइम प्लस माइनस 6 तो प्लस माइनस 6 काप होता है यदि दिया हुआ टाइम 6 से जादा है तो हम वहाँ पे क्या लेते हैं माइनस लेते हैं जब दिया हुआ टाइम 6 से जादा है तो वहाँ पे माइनस लेते हैं जब दिया हुआ time 6 से कम है तो वहां पे plus लेते हैं समझ में आप लोगों के जब दिया हुआ time 6 से ज़्यादा होगा जैसे यह time क्या दिया होगा है 8 बजे से 9 बजे तो यह time 6 से ज़्यादा है न 8 तो यहां हम क्या लेंगे minus और अगर यही time होता जैसे मैंने second question जो बढ़ा है यही होता चार और पांच मतलब 6 से कम होता तो 6 से कम में क्या लेते हैं आपे पिलस ज्यादा में माइनस और कम में पिलस solve जैसे करेंगे देखेंगा अब आपकी बाद 6 क्यों आया क्योंकि हम जानते हैं कि एक घंटे में जो सुई एंगल बनाती है वो होता है 30 डिगरी का और इसी पिरकार 180 को जब 30 से मैंटिप्लाइगे तो क्या आएगा 6 ही आएगा ना इसी पिरकार जो हम लंबत है लंबत अगर धिया हुआ है उसमें 90 डिगरी का एंगल होता है अगर 90 डिगरी को हम 37 डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 3 आएगा तो एजी लिए हम याद रख सकता है कि 90 पे पिलस मैनस 3 होता है और 180 पे पिलस मैनस 6 होता है और संपाती पे कुछ भी नहीं होता ना पिलस मैनस का कोई sign आता है नहीं सीधा सीधा multiply कर देते हैं उसको time पर लिख रखते हैं अब बात करते हैं इसका विपरित कैसे निकालेंगे तो उसी form डग दीजिए एट रखा हमने हमें यह पता है कि जो time है यह आठ चैसे ज्यादा है तो हम पर क्या लिख देंगे plus 6 solve कर देंगे इसको 60 upon 11 multiply 2 तो यह कितना आ गया 120 upon 11 तो इसका answer हो जाएगा 8 बज कर 120 बटे गया है मिनट पर यह सुई यह एक धूस रेके क्या होगी विपरीत होगी समझा आया 8 बज कर 120 बटे गया इसको भीन के रूप में लिख सकते हैं solve पड़ सकते हैं 11 सी बात देगे तो लिख सकते हैं या इसको भीन बना के लिख सकते हैं तो आंसर ऐसे भी दिया हो सकता है एक्जाम में या महिंत के रूप में भी दिया हो सकता है आठ बज कर इस तरीके से यह तो बात हुई हमारी विप्रीद बताने की और पहले हमाय संपाती अब बात करते हैं लंब बत कि यह जो आठ और नौ बजी की बीच यह सुईया कब लंब बत होंगी पहले हमने जाना संपाती कर भूँँगी हमने सिदा सिदा निकाला 60 अपन 11 बुणा जो पहला वाले टैम दिया है निकल गया उसके बाद हमने निकाला विप्रीद कर भूँँगी विप्रीद के लिए हमने यह किय सिक्स्टी अपन 11 मंटिप्लाई जो हमने फाइस टाइम दिया हुआ है और साइन मैंने बताया प्लस माइनस सिक्स जो आएगा अगर ज्यादा है सिक्स से तो माइनस कम है तो प्लस अब देखते हैं आप लंब बत करूंगी अब लंबत के लिए देखिएगा वही लिखना है 60 upon 11 साऍध़ से समझने नहीं है क्योंकि रंग消 Melo Cowart के लिए है मंटिपलाई भी टाइम फैञे जो दिया हुआ मेरा ने क्लेकिती दॉर्स माइनस थिर्षान, श्रॉप पेज कि पिलूप हो अदो आछ री क्या है, क्योंकि लगभुक्ष में प्रकूर निए। चो शॉल्ब करेंगे तो हमकि अएसा करते हैं, तो डॉल सुल्ब किया जोच। इसको आगे पी solve कर सकते हैं, बीने के रूप में लिख सकते हैं, तो यह हो गया कि 8 बज कर 300 वट्टे 11 है मिनट पर ये दोनों सुन्या एक दूसरे के क्या होगी, लंब बत होगी, तो तीरो तरीके से हमने solve किया, अब तो देखी हमने यहां पर जो timing था 8 बज के इतना था, ले या रख जिसे मैं एक और 4 और 5 बजी के पीश निकालना हूँ, तो आप सी दिसी जल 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 निकाल सकते हैं, आप से कुझे 4 और 5 के पीश तो आप तुरत निकाला, 60 मेंटी गया रहे हैं, जब लंब बज है, तो 4 प्लस 3 हो गया, 16 अपॉन 11 मुंटिप्लाई 7, 420 अपॉन 11 किती जल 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 हो गया, अगर इसी में पूछता हम से कि ये बिप्रीट कब होगा, तो कुछ भी नहीं, हमको याद है कि प्लस माइन सिक्स करते हैं, कम है तो प्लस हो जाएगा, इसी ही हो गया, 60 मुंटिप्लाई 10 अपॉन 11, इसका मतलब हुआ, 4 बज कर इतन है कितना, 4, 240 बती क्या रहा है, इसका मजब क्या हुआ, कि 4 बज कर इतने मिनट पर ये सुई है, एक दूसरे के संपाती होगी, तो ट्रीक भी हो गया, और आपके इस बार में समझ में भी आ गया, तो ये 3, 4 ची जानी हमने, एंगल निकालना, कब संपाती हो निकालना, उसक पूछा गया है, तो देखे, क्या कुशन है, उसको पहले देख लेगे है, मैं एडला पर बोड के पास से, समझे पहले, एक घड़ी में प्रते 3 घंटे में, 12 सेकंड एक घड़ी, 3 घंटे में क्या करती है, वो 12 सेकंड आगे बढ़ जाती है, यदि उसे रभी बार को एक ब मंगरवार को पूछा कि 10 बजे उसमें क्या समय होगा, तो सबसे पहले हम यह देखते हैं, ऐसे समालों में, कि एक घंटे में वो कितने सेकंड आगे बढ़ती है, तो हमने देखा, कि जो सुई तक 3 घंटे में 12 सेकंड बढ़ रही है, तो एक घंटे में कितना बढ़ रही है हमें मतब 4 सेकंड बढ़ रही है, उसके बाद हम देखेंगे, जो टाइम हमने सेट किया है, और जिस टाइम को उस घंट में आजम देखा है, उन दोनों का अंतर कितना है, जैसे इस घंट में टाइम सु set किया गया था, लो रभी बार को 1 बज़े किया गया था, जिए जो आया इसमें 45 की मंटिप्लाई करती जिए ये 180 आ गया तो कितना हो गया इसको हम जब मिनट में रखेंगे किता हो जाएगा तीन मिनट इसका मतलब यह हुआ उस दिन जो घड़ी में जो बजा होगा टाइम वो होगा 10 बज कर तीन मिनट द्वारा समझ लीजिए सबसे पहले हम यह पता करते हैं कि एक घंटे में कितनी मिनट या कितने साइट आगे बढ़ती है उसके बाद हम देखते हैं जो हमें टाइम सैट किया है और जो अंतिम टाइमिंग हमने देखा है उन दोनों का डिफ्रेंस कितना है जो एक मिनट में टाइम ऐसको मंटिप्लाइ कर देते हैं उसको मिनेट में या चैंज करके मिनेट में बता देते हैं कि इतने बज coffee यह कहां इस घड़ी में है समझ में आया अब तेखी एक ऐसा ही सवाज इस भाद इूपी सी मीं आया है सवाल क्या था कोई दिवार घरी 24 गंटे में 10 मिनट दे चलती है मतलब 24 गंटे में 10 मिनट वो बढ़ जाती है इस घरी को सौमबार को 8 वजे सही किया गया उसके बाद जब ये घरी गुद्वार को देखी गई तो 6 वजे का समय दिखाती है तो इसको सौमबार को साम को 8 वजे ठीक किया गया था और ये जो घरी देखी गई सुवह 8 वजे ठीक देखा गया था और इसको घरी का जब टाइम देखा गया वो सुवह साम को 6 वजे देखा गया मतलब सौंबार को आठ वजे के बाद इसका हल्पा है बुद्वार को 6 वजे देखा गया तो यह पूछता है इसमें कि असलियत में अगर घड़ी इतनी मिनट तेज नहीं होती तो टाइम उसमें क्या होता तो उसी तरीके से निकालेंगे कि एक घंटे में कितने मिनट तेज होगी तो एक घंटे वजे घड़ी तेज होगी वह होगी दस बटके 24 इतने मिनट तेज होगी लिख लिए आपनी उसके बाद हमने देखा कि सौंपार को आट वजे से और जो अपराद 6 वज तक का कितने घंटे होते हैं तो यह टोटल जो घंटे होते हों कितने होते 58 कितने होते 58 उस घंटे कि हम गया मंटिप्लाइ कर ली सौंझ मैं इसको काड़ा पीड़ा जो भी देखते हैं जैसे पांच बारा और भी कर सकती है जब इसको आप काड़ेंगे तो यह संथिंग आएगा 24 कुछ कर गया आएगा उसके बाद इसको क्या करें इसमें पूछा है अगर यह पूछता कि उस समय सही टाइम क्या होगा तो हम दिखा देती कि 6 बचे होगे उसमें पूछा है कि सही टाइम क्या होगा तो इस जो यह टाइम जो आया है इसको हम 60 में से माइनस कर देंगे जो आशर आएगा वो होग तो इसको हम साट में से माइनस करेंगे तो यह आ जाएगा पांच बज़कर जो भी है 36 पॉइंट 37 पूइंट कुछ संथिंग आता है जिसको हम कह सकते हैं पांच बज़कर 38 गिनट पर यह घड़ी का सही टाइम होगा सबसे पहले निकालते हैं गटे में कितना हुआ उसके बाigung को देते हैं जो time हों डिफरेंस होता है उसको इसंगों कंटे में में कर देते हैं